हेलो दोस्तों, RK mix entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि हम भली भांति जानते हैं कि हमारे देश में भारतीय सेनाएं हमेशा देश की रक्षा के लिए तैयार रहती हैं और मर मिटने का जज्बा रखती हैं। वायु, थल और जल तीनों ही क्षेत्रों में हमारी भारतीय सेना ने देश की सुरक्षा की कमान संभाली हुई है। इनके साथ ही भारतीय तटरक्षक बलों का भी योगदान बेहद अहम है, जो भारतीय तटों की रक्षा के लिए दिन रात चौकन्ना रहते हैं। भारतीय तटरक्षक दिवस हर वर्ष 1 फरवरी को मनाया जाता है। इस साल भी यह दिवस मंगलवार 1 फरवरी 2022 को मनाया जाएगा। दोस्तों, साल 1977 में 1 फरवरी को इस तटरक्षक बल की स्थापना हुई थी। उसी दिन से 1 फरवरी को भारतीय तटरक्षक बल दिवस के रूप में मनाया जाता है। भारतीय तटरक्षक बल दिवस रक्षा मंत्रालय के अंडर कार्य करता है। समुद्र तटों की चौकसी और रक्षा की ज़्यादातर जिम्मेदारी तटरक्षक बलों के द्वारा होती है। तटों के आगे समुद्री इलाके की चौकसी या देखभाल नौसेना करती है। इस संगठन का नेतृत्व महानिदेशक भारतीय तटरक्षक करते हैं, जो नई दिल्ली में स्थित तटरक्षक मुख्यालय से अपनी पूरी कमांड और सुपरिटेंडेंट्स का प्रयोग करते हैं। दोस्तों, ICG मतलब Indian Coast Guard Force, Indian Navy, fisheries विभाग, रेवेन्यू विभाग और सेंट्रल और राज्य पुलिस बलों के साथ मिलकर काम करता है। भारतीय तटरक्षक बल रक्षा मंत्रालय के अधीन कार्यरत एक समुद्री सशस्त्र बल है। भारतीय तटरक्षक बल के डायरेक्टर जनरल कृष्णा स्वामी नटराजन जी हैं और additional director general Virendra Singh Pathania ji हैं। दोस्तों, भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना रुस्तमजी कमेटी की सिफारिश पर विशेष आर्थिक क्षेत्रों की देखभाल तथा रक्षा के लिए की गई थी। इस भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना 1 फरवरी सन 1977 में हुई थी। दोस्तों, भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना का प्रस्ताव सबसे पहले भारतीय नौसेना द्वारा राष्ट्र को गैर सैन्य समुद्री सेवाएं प्रदान करने के लिए दिया गया था। सन 1960 के दशक में माल की समुद्री तस्करी से भारत की घरेलू अर्थव्यवस्था को खतरा ज़्यादा था। भारतीय सीमा शुल्क विभाग अक्सर भारतीय नौसेना को तस्करी विरोधी प्रयासों में गश्त और अवरोधन में सहायता के लिए बुलाता है। इन समस्या को पढ़ने के लिए भारतीय नौसेना और भारतीय वायुसेना की भागीदारी के साथ नाग चौधरी समिति का गठन किया गया था।
अगस्त सन 1971 में समिति ने भारत के विशाल समुद्र तट पर गश्त करने की आवश्यकता की पहचान की। अवैध हरकतों की पहचान करने के लिए अपतटीय मछली पकड़ने के जहाज़ों की एक रजिस्ट्री की स्थापना की और अवैध हरकतों में लगे जहाज़ों को रोकने के लिए एक सक्षम और अच्छी तरह से एक पावरफुल और साहसी बल की स्थापना की। 1 फरवरी 1977 को एक आइटरनीम भारतीय तटरक्षक बल पहचान में आया, जो नौसेना से ट्रांसफर किए गए 2 छोटे कार्वेट और 5 पेट्रोल बोट्स से लैस थे। सेवा के कर्तव्य और कार्यों को औपचारिक रूप से तटरक्षक एक्ट में परिभाषित किया गया था, जिसे 18 अगस्त 1978 को भारत की संसद द्वारा पास किया गया था और यह तत्काल प्रभाव से लागू हुआ। भारतीय तटरक्षक बल दुनिया के अन्य कोस्ट रक्षकों के साथ अभ्यास करता है। सन 2005 में ICG ने पाकिस्तान की समुद्री सुरक्षा एजेंसी के साथ संपर्क स्थापित करने पर सहमति व्यक्त की। सन 2006 में भारतीय तटरक्षक बल ने अपने जापानी और कोरियाई समकक्षों के साथ अभ्यास और संबंध स्थापित किया। सन 2008 के मुंबई हमलों के बाद भारत सरकार ने ICG बल, संपत्ति और बुनियादी ढांचे के विस्तार के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया। अब ICG force का गोल सन 2023 तक अपने डिपार्टमेंट में लगभग 200 जहाज और 150 डबल इंजन वाले विमान का निर्माण भी करना है। दोस्तों, भारतीय तटरक्षक के मिशन इस प्रकार हैं: आर्टिफिशियल आइलैंड, ऑफशोर टर्मिनलों और अन्य प्रतिष्ठानों की सुरक्षा करना और सुरक्षा देना है। मरीन्स में फिशरमैन और सेलर्स की सुरक्षा और सहायता करना, प्रदूषण नियंत्रण सहित समुद्री इकोलॉजी और पर्यावरण का संरक्षण करना, स्मगलिंग विरोधी मिशन में सीमा शुल्क विभाग और अन्य ऑफिसर्स को सहायता प्रदान करना, क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जल क्षेत्र में कानून लागू करना, वैज्ञानिक डेटा संग्रह और समर्थन करना, युद्ध के दौरान नेशनल डिफेंस उनकी सहायता करना। दोस्तों, अब मैं बताता हूँ ICG बल के उपकरण क्या क्या हैं। ICG बल के पास तमाम तरीके के उपकरण हैं, जैसे समुद्री गश्त Dornier 288, helicopter HAL Dhruv advanced light, HAL Chetak CG 816। भारतीय तटरक्षक बल के जहाज इस प्रकार है। Samudra class pollution control vessels है, Vikram class, Samarth class, Vishwas class, Sankalp class, Samar class आदि। तो दोस्तों ये थी जानकारी Indian coast guard day के बारे में, जिसे हिंदी में भारतीय तटरक्षक बल दिवस बोला जाता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह से शेयर करें ताकि सबको ये यूजफुल जानकारी मिल सके। कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखना ना भूलें दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।